गुद मार्निंग स्टूडेंट, आएम लता सकसेना, यौर हिंदी टीचर, वी आर स्टार्टिंग सेविंध चैप्टर, मेरा विनम्र विरोध बचो इस स्टोरी में ये बताया है, सबसे पहले तो ये स्टोरी रमेन ना टैगोर, जो एक महा कवी हैं, उनके बारे में लिखी हुई है, कि इस इंडिया कंपनी में आए, अंग्रेजों ने धीरे-धीरे भारत पर अपना शिकंजा फैलाना प्रारारम कर दिया, उनके अत्याचारों के विरोध में जन आंदोलन होने लगे, किन्तु उनके क्रूर और अमानविये तरीके ने 13 अप्रैल 1919 को अमरिस्तर के जलिया वाला भाग को लहुलोहान कर दिया, सारे देश में अंग्रेजी सरकार के विरूध आकरोश की लहर दोड़ गई, इस नर हार से पीडित होकर रबेन ना ठाकर ने अंग्रेजों के प्रति अपना विरोध दर्ज करते हुए अपनी सर की उपादी को लोटा दिया, तो इस चैप्टर में यही बताया है कि जब 1919 में अंग्रेजों ने एक अन्याय पूर्ट कानून रॉलेट एक्ट बनाया, जिसमें भारतियों द्वारा किये जाने वाले स्वतंतरता अंदोलन को दबाया गया और भारतिय राजनेतिक कैदियों को बिना किसी ठोस कारण के दो साल जेल में रखने की अनुमती प्राप्त की गई, इस अन्याय के खिलाफ गांधी जी ने सत्याग्रह शुरू किया, देश भर मे इसकी अमरिस्सर की बैसाखी रोंग्टे खड़े कर देने वाली थी, चारो और तेश स्वर से आवाजें गुझ रही थी, रॉलेट, एक्ट, मुर्दाबाद, काला कानून बापस लो, यानि कि हर भारत बासी उस कानून के विरुध था, लेकिन वो शान्ती पूर्ण धंग उन्होंने अपने फौजी जबानों को ये आदेश लिया कि आप फायर कर दीजिये, और फौजी जबानों ने जैसे ही फायर बड़साय करना शुरू किया, तो वहाँ पर की जनता भाग तो पाई नहीं, और वहाँ पर वो लोग उनका जीवन समापत हो गया, तो जर्नल डा गया कि उसने फायर करने का आदेश दे दिया, 31 मई 1919 को रवेना टैगोर ने इस हिर्दय विदारक घटना के विरोध में 1915 में प्राप्त की गई सर की उपादी को लोटा दिया, जो भारत के उस समय वायसराय लौड जेंस फूर्ड को एक पत्र लिखा और अपनी सारी बातो को उस पत्र में उजागर किया और कहा कि मैं कम से कम भारतियों के साथ इतना तो अपने देशवासियों के साथ इतना खड़ा हूं और यही मेरा उनके साथ एक सहयोग है कि मैं अपनी सर की उपादी जो आप लोगों ने मुझे सम्मानित किया था, मैं उस उपादी को आपको बापस लोटाता हूँ तो इस चैप्टर में यही बात को समझाया गया है थेंक यू